Hello guys, welcome back on my YouTube channel. और आज सभी स्टूडेंट्स जो भी कहीं ना कहीं सेकंड ग्रेड टीचर की या फिर अपन कहें फर्स्ट ग्रेड टीचर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या फिर अपन कह सकते हैं जो वरिष्ठ अध्यापक है या स्कूल लेक्चरर है उनकी जो प्रिपरेशन कर रहे थे, तो जो स्कूल नीति 2020 है उसके तहत कुछ जो चेंजेज है वो किए जा रहे हैं। तो अभी तक जो थे डायरेक्ट आपकी एग्ज़ाम होती थी जिसमें एक जीके का पेपर था और उसके अलावा एक सब्जेक्ट का पेपर था। लेकिन हाल ही जो न्यूज़ है उसके अकॉर्डिंग अगर अपन देखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर रीट और यहाँ देखेंगे अपन रीट सी टेट के स्वरूप में बदलाव की तैयारी, ग्रेड थर्ड की तर्ज पर अब वरिष्ठ अध्यापक स्कूल लेक्चर भर्ती के लिए पात्रता परीक्षा देनी होगी। ठीक है, पात्रता मतलब एलिजिबिलिटी जो टेस्ट एग्जाम है वो कंडक्ट करवाई जाएगी। तो यहाँ पर जो अजमेर की न्यूज़ है ये राजस्थान ही नहीं बल्कि देश के निकट भविष्य में कक्षा नौ से बारहवीं के शिक्षकों यानी वरिष्ठ अध्यापक ग्रेड सेकंड व स्कूल लेक्चर के पदों पर भर्ती से पूर्व पात्रता परीक्षा यानी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट या टीईटी क्वालिफाई करना होगा। मतलब अब जो आप फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड की कोई भी स्टूडेंट्स जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए पहले एक पायदान बढ़ा दिया गया है कि कोई भी कैंडिडेट जो होगा, जो आप सेकंड ग्रेड या फर्स्ट ग्रेड में बैठना चाहता है, उसके लिए पहले उनको क्या क्वालिफाई करना होगा, जो टीईटी है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये जो एक एग्ज़ाम है ये कंडक्ट करवाई जाएगी सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड के लिए। जैसे पहले से थर्ड ग्रेड के लिए तो अपन जानते ही हैं, पहले से आर टेट जो है या टेट है वो पहले से था, अब सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के लिए भी लागू की जाएगी। तो सबसे पहले इस एग्ज़ाम को जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई करेगा टेट को, उनको जैसे मान लो एग्ज़ाम जो है वो एक साल में एक बार अगर करवाते हैं ये, तो आप अगर उस एग्ज़ाम में क्वालिफाई होते हो टेट के अंदर, that means you are eligible further in life. आप पूरे टाइम के लिए आप क्या रहोगे, एलिजिबल रहोगे सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के लिए। ऐसा नहीं है कि आपको हर साल या फिर एग्ज़ाम जब भी होगी सेकंड ग्रेड या फर्स्ट ग्रेड की, उससे पहले आपको टेट क्वालिफाई करना पड़ेगा। आपके लाइफ में टेट अगर आपने एक बार भी क्वालिफाई कर लिया है तो आप लाइफ टाइम तक सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड का एग्ज़ाम जो है वो उसमें दे सकते हो, आप उसमें अपीयर हो सकते हो, क्योंकि सिर्फ एक बार जो मिनिमम क्राइटेरिया क्वालिफाई करने का वो ही है ये। तो ये छोटी सी जो है ये न्यूज़ है जो एनसीटी जो है अपनी एजेंसी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के द्वारा जारी किया गया एक नोट है।
और ये जो शिक्षा नीति 2020 के अकॉर्डिंग लागू हुआ है। तो आगे जब भी आपकी एग्ज़ाम होगी तो उससे पहले आपको जो ये है TET, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये देना होगा। सिर्फ एक बार आपको लाइफ में देना होगा। अगर आप क्वालिफाई कर दिए that means आप जब भी ये वैकेंसी निकलेगी आप उसमें एलिजिबल रहोगे या आप एग्जाम में बैठ पाओगे। तो ये आप इसमें वैसे देखा जाए तो थोड़ा सा टफ लग रहा है, लेकिन वैसे देखा जाए तो इसका थोड़ा सा बेनिफिट भी रहेगा आप लोगों को, क्योंकि एक बार जो कैंडिडेट है जिसने ये एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है उससे होगा क्या, स्टूडेंट्स की जो कंपटीशन है वो कम हो जाएगी, ज़बरदस्ती की जो भीड़ है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जो कैंडिडेट एलिजिबल हैं, एबल हैं उस चीज़ के लिए, केवल वही आपके कॉम्पिटिटर होंगे और उन्हीं के बीच में आपको क्या करना होगा, कंपटीशन करना होगा। तो ज़्यादा भीड़ वाली चीज़ें हैं वो यहीं पर छट जाएगी। तो यहाँ पर छटनी प्रकार का टेस्ट अपन कह सकते हैं, सबसे बेस्ट भी है। लेकिन कुछ हो सकता है इनिशियल कोई भी चीज़ जब अपने आती है इनिशियल तो थोड़ा सा वो टफ अनकंफर्टेबल सा लगता है, लेकिन उसके बाद में अगर अपन देखेंगे तो थोड़ा सा वो ईजी भी रहता है। तो ये देखो अब कैसा उतरता है मैदान के अंदर सेकेंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के लिए। तो टीचर जो एलिजिबिलिटी टेस्ट है वो क्वालिफाई करना होगा आपको। तो सभी स्टूडेंट्स इसके लिए भी तैयार रहें और अपनी जो प्रिपरेशन है वो पहले से अपना जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग तैयार ज़रूर रखें, क्योंकि जब भी वैकेंसी निकलेगी तो उससे पहले ये TET भी निकलेगी और TET का सिलेबस है वो लगभग वही चीज़ें होगी, कुछ टॉपिक ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो आप लोग ज़रूर इसके लिए प्रिपेयर रहिए और अच्छे से तैयारी करते रहिए। और आज के लिए अपना वीडियो यहीं कंप्लीट होता है। Thank you friends.